विपक्ष अक्सर ही आरोप लगाता है कि केंद्र की BJP सरकार और चुनाव आयोग के बीच मिली भगत है और इसलिए BJP जीतती है। अब इन आरोपों के बीच चुनाव आयोग की एक घोषणा ने एक बार फिर विपक्ष को मौका दे दिया और अब विपक्ष चुनाव आयोग पर हमलावर हो गया है। आखिर क्या है वजह और क्या कहना है विपक्ष का, जानिए इस रिपोर्ट में। चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों की तरफ से मुफ्त की रेवड़ियों यानी फ्रीबीज के वादों को लेकर पहले से बहस छिड़ी हुई है। ये मामला Supreme Court में भी चल रहा है। इस बीच चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों को लेटर लिखकर घोषणा की कि सिर्फ वादों से काम नहीं चलेगा, ये भी बताना होगा कि वो पूरे कैसे होंगे, उसके लिए पैसे कहां से आएंगे। इसके साथ ही आयोग ने पार्टियों से 19 अक्टूबर तक इस पर अपनी राय देने को कहा है। अब आयोग की इस घोषणा के बाद विपक्ष की तीखी प्रतिक्रिया आई है और विपक्ष ने इसे लोकतंत्र की ताबूत में एक और कील करार दिया है। इतना ही नहीं, विपक्ष सर्वदलीय बैठक की मांग कर रहा है, लेकिन चुनाव आयोग के इस फैसले से BJP सरकार काफी खुश और संतुष्ट नजर आ रही है और केंद्र सरकार इसे कानून का हिस्सा बनाने के लिए जनप्रतिनिधित्व कानून में बदलाव पर विचार कर रही है। इस मामले में कानून मंत्री किरेन रिजिजू का कहना है, बदले समय और हालात की मांग है कि चुनाव से जुड़े कानूनों में सुधार किए जाएं ताकि पर्याप्त पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित की जा सके। लेकिन वहीं दूसरी तरफ विपक्ष चुनाव आयोग पर हमलावर हो गया है। पूर्व कानून मंत्री और राज्यसभा सांसद Kapil Sibal ने तो इसे लेकर चुनाव आयोग पर तंज कसा है कि चुनाव आयोग ने Supreme Court में दिए एक हलफनामे में कहा था कि वो मुफ्त की रेवड़ी वाली डिबेट से दूर रहेगा, लेकिन अब आयोग ने यू टर्न ले लिया है। शिवसेना सांसद Priyanka Chaturvedi ने चुनाव आयोग के प्रस्ताव को विपक्ष को निशाना बनाने का एक और तरीका करार दिया है। वहीं जेडीयू ने तो इस मुद्दे पर चुनाव आयोग की तरफ से सर्वदलीय बैठक बुलाए जाने की मांग की है। यानी एक बार फिर विपक्ष चुनाव आयोग पर BJP से मिलीभगत का आरोप लगा रहा है और जिस तरह से चुनाव आयोग के फैसले से BJP संतुष्ट नजर आ रही है, वो विपक्ष के आरोपों पर मोहर लगा रहा है। dblive ki report.